हेलो बच्चों, स्वागत है आज के इस वीडियो में। ये differentiation का आगे का वीडियो है, आगे का कंसेप्ट है। जैसा कि CLASS12 का एक differentiation हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको डिस्कस किया है, तो उसमें हमने बेसिक इंट्रोडक्शन आपको कंसेप्चुअल बेसिक हमने कुछ डिस्कस कर दिया है। उसका आगे का है, आगे कैसे differentiation रूल्स है, कैसे प्रोडक्ट रूल है, कैसे क्वेश्चन रूल है, या फिर आगे कैसे differentiation को uh, बनाते हैं कुछ क्वेश्चन, क्योंकि आसान तो होगा नहीं, आगे इसके कनेक्टेड कंसेप्ट है, तो आगे हम कंटिन्यू करेंगे। अच्छा, इसमें आपको बेटा कुछ ऐसे भी हैं जो आप प्रोडक्ट टूल है, क्योंकि बेसिक भी पढ़े होंगे तो थोड़ा सा तो आगे हम चलेंगे, प्रोडक्ट टूल बोलते हैं। अब पूछोगे सर प्रोडक्ट टूल मतलब कि दो function का अगर differentiation निकालना हो बेटा, क्या बताया पहले बेसिक में हमने सब कुछ आपको सिखाया है, चेन रूल फॉर्मूले सिखा दिए हैं। अब इसमें प्रोडक्ट टूल है। प्रोडक्ट टूल मतलब कि अगर देखो, अच्छा differentiation लिखने का एक चीज और है, अगर मैं differentiation को अगर एफ, अगर वाई डैश लिखो ए भी चलेगा, वाई वन चलो ए भी लिखे लिख सकते हो, या अगर function पे है तो एफ डैश एक्स लिखते हैं ना, ये सब differentiation लिखने का तरीका है। वाई डैश लिखो या वाई वन लिखो, एफ डैश एक्स लिखो, या डबल ओ derivative ऐसे भी लिख सकते हैं, कैपिटल डी से भी डिनोशन होता है। आपके टेक्स्ट बुक में वाई वन भी लिखा है तो आप ध्यान रखना, अगर वाई टू लिख दिया तो डबल derivative है जिसपे हम डिस्कशन करने वाले हैं। अब प्रोडक्ट रूल है बेटा कि दो function का differentiation, जैसे कि जैसे देखो अगर मैं ऐसा लिख रहा हूं डी बाई डी एक्स और ये दो function है बेटा, दो function मतलब एक है आपका, क्योंकि मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, ये आपका फर्स्ट function है और ये आपका सेकंड function है। तो इसका रूल्स क्या होता है, सेकंड function है, इस पर डेरिवेशन और इसका कोई थिंकिंग नहीं करना है, आसानी से आपको, क्योंकि कभी डेरिवेशन करना पूछा है ना आप सोचोगे, बाद में हम हायर लेवल पे आप थिंकिंग हम ज़्यादा इस पर डिस्कस करेंगे। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, क्योंकि बार बार इसको differentiation का अप्रोच नहीं कि इसको शॉर्ट फॉर्मेट में लिखते हैं कि पहले आप u को डिफरेंशिएट करो तो आप लिख सकते हो u dash v plus u को छोड़ दीजिए क्या v dash. क्या बताया बेटा इसका फॉर्मूला यह है, ये प्रोडक्ट रूल बोलते हैं इसको। प्रोडक्ट रूल है क्या है कि अगर दो function है तो क्या करेंगे आप कि एक को डिफरेंशिएट करेंगे दूसरे को छोड़ देंगे, प्लस एक पहले को छोड़ेंगे सेकंड वाले को। अच्छा इसको उल्टा भी लिख सकते हैं, ऐसा नहीं क्योंकि कम्यूटेटिव लॉ फॉलो कर देता है, कोई अंतर नहीं है। अगर कोई लिखा कि सर नहीं मैं सेकंड वाला को करूंगा तो फर्स्ट वाला को छोड़ो, प्लस फिर जिसको किया उसको छोड़ दो सेकंड वाले को करो, वैसा भी आप कर सकते हो, उससे कोई इश्यू नहीं है। इसको कहते हैं प्रोडक्ट रूल। आप पूछोगे सर प्रोडक्ट रूल मतलब एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल पे आप देख लीजिए, जैसे मैंने एक क्वेश्चन दिया बेटा, क्वेश्चन है एक है, बाय the way मैं लिखा एक्स साइन एक्स, ठीक है, एक्स साइन एक्स, ठीक है, और पूछा इसका differentiation करो, तो देखो दो function है, एक अलजेब्रिक function है, एक ट्रिग्नोमेट्रिक function है, तो दोनों function का differentiation, तो अभी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं कि एक को डिफरेंशिएट करेंगे, मैं लिख रहा हूं एक को डिफरेंशिएट करो, तो बाय the way मैं एक्स को करता हूं, क्या किया एक्स को डिफरेंशिएट किया और क्या किया साइन एक्स को छोड़ दिया, प्लस इस बार एक्स को छोड़ूंगा बेटा और साइन एक्स को डिफरेंशिएट करूंगा, ठीक है, साइन एक्स को, तो x का differentiation बता रखा है ना पावर वाला, x to power n, तो x का differentiation कितना वन, और साइन एक्स को आप छोड़ दिया, आपने कुछ नहीं किया है, प्लस x और साइन एक्स का कितना बेटा कॉस एक्स, तो क्या आ गया sine x plus x cos x. Okay clear है, sine x plus x cos x, product rule आ गया। वैसे करके कुछ और मिस दो function को आप प्रोडक्ट रूल से कर सकते हैं, प्रोडक्ट रूल से बनाने होते हैं। वैसे करके किसी ने आपसे ए पूछ दिया बेटा कि इसका करो एक्स क्यू और साइन स्क्वायर एक्स, देखो दो function है ए बी, अच्छा तो क्योंकि मैं अप्रोच करूंगा लिखूंगा थोड़ा सा एक्स क्यू का, तो मैं एक्स क्यू का डिफरेंशिएट कर रहा हूं बेटा, एक्स क्यू का कितना थ्री एक्स स्क्वायर एक्स के रेस्पेक्ट में, और साइन एक्स को आपको छोड़ देना है, प्लस अब एक्स क्यू को छोड़ो साइन एक्स स्क्वायर का। प्रॉब्लम यह है चेन रूल में हमने प्रीवियस वीडियो में आपको चेन रूल पे अच्छे कंसेप्ट डेवलप कराने का ट्राई किया है, समझाया है। तो पहले जब भी स्क्वायर हो जाए तो स्क्वायर वाला basic x to power n, तो क्या फॉर्मूला है इसको अगर डिफरेंशिएट करोगे बेटा कितना टू बाहर साइन एक्स और साइन एक्स का कितना कॉस एक्स, तो आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रखे हो तो इसको ऐसे भी लिखा जाता है, या three x square sine x plus x cube और ए साइन टू एक्स है, बात वही है साइन टू थीटा, ये भी आंसर है। ओके क्लियर। अच्छा इसको हमने क्या किया, एक्स क्यू को डिफरेंशिएट किया, डायरेक्ट लिखा है, देखो एक्स क्यू को डिफरेंशिएट किया, फिर साइन स्क्वायर को छोड़ दिया, फिर एक्स क्यू को छोड़ा और साइन स्क्वायर का तो पावर एन वाला टू बाहर साइन एक्स और फिर साइन एक्स का कॉस एक्स या साइन टू थीटा। ओके ये है आपका प्रोडक्ट रूल। अच्छा क्योंकि आपके टेक्स्ट बुक में एक और है, आप जब टेक्स्ट बुक है तो तीन function का भी दिया है बेटा, कंसेप्ट है तो तीन function का दिया है। तो जैसे अगर मैं एक कंसेप्ट आप देख लो, ये भी डेरिवेशन भी पूछा है कि इसको डेराइव करके भी दिखाओ। अच्छा अगर तीन function है, ध्यान से सुनना, तीन function है और इसका derivative प्रोडक्ट रूल है, आप याद भी कर सकते हो। अब मैं लिखा यू वी डब्ल्यू, ये तीन function बेटा ए और ए, क्या है, ए है आपका फर्स्ट function, ए है आपका सेकंड function और ए है आपका थर्ड function, ए है आपका थर्ड function. अगर है तो आप किसी को दो को डेरिवेशन भी, क्योंकि डेरिवेशन भी आपको पढ़ना है, इस दोनों को एक function मान लेते हैं इसको, या फिर कोई ऐसा बोल सकता है कि फर्स्ट सेकंड को एक, थर्ड को अलग, कोई ऐसा भी बोल सकता है कि सर फर्स्ट को अलग, इन दोनों को एक, अलग अलग आप अप्रोच कर सकते हो। तो हमने इसको ऐसे किया बेटा, देखो कंसेप्ट कैसे अप्रोच कर रहे हैं, हमने इनको एक साथ किया कि चलो आप यू भी को एक साथ, ठीक है, और फिर क्या इसको और इसको डिफरेंशिएट किया, डब्ल्यू को छोड़ दिया, प्लस इस बार यू भी को छोड़ोगे और डब्ल्यू को डिफरेंशिएट करोगे। क्या किया, डब्ल्यू को डिफरेंशिएट किया, डब्ल्यू को डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है। देखो d ऐसा। अच्छा, अगर ऐसा है बेटा तो ध्यान से सुनना, अगर मैं इसको लिखूं, ध्यान से देखिएगा, तो इसमें फिर से, क्योंकि अगर यू भी तो अभी हमने प्रोडक्ट रूल सिखाया दो function में, इसको भी डिफरेंशिएट करोगे तो इसको देखो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, इसको क्या करोगे, u dash v plus u v dash, और w इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में है, और इसका क्या u v w dash. अगर इसको आप तोड़ोगे बेटा तो देखो क्या है, u dash v w plus u v w plus u v w dash. Means एक सिंपल सा फंडा है, अगर तीन कंसेप्ट है बेटा, तीन function है, तो जैसे आपने टू function का अप्रोच किया, इसको तो मैंने डेराइव करके आपको दिखाया है, तीन function का भी सेम फंडा किया, फर्स्ट को डिफरेंशिएट करो, दो को छोड़ दो, फिर फर्स्ट को छोड़ दो, सेकंड को डिफरेंशिएट करो, फिर फर्स्ट और सेकंड को छोड़ दो, थर्ड को डिफरेंशिएट करो। फंडा क्लियर है? फंडा क्या है, वही फंडा जो आपको हमने पीछे कंसेप्ट बताया कि अप्रोच वही है, क्योंकि आपके टेक्स्ट बुक में डेरिवेशन भी पढ़ने हैं कि तीन function हो तो तीन function में फर्स्ट को करो, दो को छोड़ दो, फिर सेकंड को करो, फर्स्ट और थर्ड छोड़ दो, फिर थर्ड को करो, फर्स्ट और सेकंड छोड़ दो। ओके, जैसे कोई एग्जाम्पल में आप देख लो, एग्जाम्पल में क्वेश्चन वन कि अगर बाय the way ऐसा है बेटा, देखो कोई तीन function लिया, एक्स स्क्वायर साइन एक्स और एक एक्सपोनेंशियल function रख दिया, ठीक है, ये तीन function है। अब इसको क्या बोला कि पहले एक्स स्क्वायर को डिफरेंशिएट कर देते हैं, क्या एक्स स्क्वायर को मैं जान से लिख रहा हूं, बाकी दो function छूट गया, साइन एक्स ई का पावर एक्स प्लस इस बार एक्स स्क्वायर को छोड़ो, किसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं, साइन एक्स को, और ई का पावर एक्स छूट गया, फिर एक्स स्क्वायर साइन एक्स छूट गया और ई का पावर एक्स डिफरेंशिएट हो गया। तो देखो ई का इसका कितना टू एक्स साइन एक्स ई का पावर एक्स, यहां से एक्स स्क्वायर और साइन एक्स का कितना कॉस एक्स ई का पावर एक्स, यहां से एक्स स्क्वायर साइन एक्स और ई का पावर एक्स, ठीक है, ऐसे ये आपका आंसर हो गया। ओके, मीन्स फंडा कंसेप्ट वही है, ठीक है। प्रोडक्ट रूल में तीन function भी हो तो फर्स्ट को करो, दो को छोड़ दो, प्लस सेकंड को करो, फर्स्ट थर्ड को छोड़ दो, प्लस फर्स्ट सेकंड को छोड़ दो, थर्ड को डिफरेंशिएट कर दो। ओके, ये प्रोडक्ट रूल बोलते हैं। अच्छा, अब आइए क्वेश्चन रूल या जिसको डिवीजन रूल बोलते हैं, क्वेश्चन रूल बोलो या डिवीजन रूल बोलो, इनमें भी फंडा क्लियर है बेटा कि अगर दो function का डिवीजन है, मीन्स डिवीजन में है you by we, यही ये function है फर्स्ट और फर्स्ट function और ये सेकंड function. अगर ऐसा है इसका क्या है रूल्स, आप डिनोमिनेटर वाला का स्क्वायर करेंगे, क्या करेंगे, डिनोमिनेटर वाले को स्क्वायर करेंगे, we square, और जिसका स्क्वायर करेंगे उसको छोड़ देंगे u dash minus u v dash, ठीक है। इसका क्या बोला है, क्वेश्चन रूल बोलते हैं, u by we अगर दो function है, इसका क्या बोलोगे, कैसे करोगे बेटा, कि क्या बोला हमने, कि भी डिनोमिनेटर का स्क्वायर और डिनोमिनेटर देखो छूट रहा है, देखो जिसका स्क्वायर है वो छूट रहा है u dash minus u v dash, इसमें माइनस होता है। कंसेप्ट के लिए क्वेश्चन एक करा के दिखा देते हैं, क्या बोला फिर से, इक्वेशन रूल है या डिवीजन बोलते हैं। अगर दो function का है तो उसको डिफरेंशिएट कैसे करेंगे, डिनोमिनेटर वाला का स्क्वायर, डिनोमिनेटर वाला का स्क्वायर, डिनोमिनेटर छूटेगा u dash minus u, और इस बार डिनोमिनेटर वाला जो छूटा है उसका differentiation. ओके, जैसे क्वेश्चन में, क्वेश्चन में आपको एक differentiation हम दिखाते हैं, वैसे सिंपल सा, जैसे किसी ने पूछा बेटा ऐसा, मैं जान से x plus one और x minus one ऐसा रखा, ठीक है। अगर इसको डिफरेंशिएट करने हैं तो इसको आप बना सकते हो प्रोडक्ट, अ, डिवीजन रूल से, u और v से। तो क्या बोला, इसको u बना देते हैं, इसको v, formula क्या बोला, v square. तो देखो बेटा x minus one का स्क्वायर, क्या v square, x minus one छूट जाएगा। अब इसको डिफरेंशिएट करो, किसको, देखो मैं लिख रहा हूं किसको डिफरेंशिएट करने हैं, x plus one minus x plus one, और किसको डिफरेंशिएट करने हैं, x minus one को। मैं जान से इसको अप्रोच करके दिखा दिया, तो x minus one, अब बताओ x का differentiation वन और वन का zero, minus x plus one, x का वन और इसका जीरो, और ये कितना, x minus one का स्क्वायर। अगर करोगे तो देखो x minus one और ये माइनस x और minus one upon x minus one का स्क्वायर, x s cut गया तो कितना, minus two by x minus one का स्क्वायर। ओके, सेम फंडा कंसेप्ट वही था कि क्या बोला, u by v, v का स्क्वायर, प्रोसीजर जो फंडा कंसेप्ट बताए उसी पे इसको अप्रोच करना है। अच्छा, ये तो हमने प्रोडक्ट रूल और डिवीजन रूल ऐसा कुछ करके सिखाया, दो function तीन function का। अब इसी को ना आगे, क्योंकि आगे मैं पहले बोल रहा हूँ जितना आपका differentiation स्ट्रांग, आगे सारे कैलकुलस उतना स्ट्रांग होगा, differentiation से इंटीग्रेशन कनेक्ट हो जाएगा, वो आपके लिए कारगर है या फिर आपको हेल्पफुल है। अभी एप्लीकेशन ऑफ derivative पे हम कंटिन्यू करेंगे, धीरे धीरे अभी बढ़ते जा रहे हैं। अब आपको differentiation, जैसे आपने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा था बेटा ना, इनवर्स, उसमें आपने कुछ फॉर्मूले पढ़े थे और कैलकुलस के लिए आपको ट्रिगो पे कमांड या ट्रिगो के फॉर्मूले आपको आने चाहिए, अदरवाइज ये आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा कि क्या है फॉर्मूले। अब कुछ आगे के एक्सरसाइज आपका एनसीईआरटी में बनाओगे तो उसमें बहुत कुछ पैरामीट्रिक भी है, अलग-अलग है, एक लॉगरिथम का भी यूज है, ये सारे कुछ आपको पढ़ने हैं। अब आपको आगे का एक्सरसाइज, क्योंकि दो एक्सरसाइज एनसीईआरटी का एक दो एक्सरसाइज किया था, तो आगे का एक्सरसाइज का कुछ क्वेश्चन हम आपको कराते हैं कि कैसे उसमें अप्रोच करोगे, कैसे बनाओगे क्वेश्चन को। अब आपको कुछ क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चन आपको इस पे हम आपको दिखाते हैं कि क्या है। देखिए जैसे बेटा कुछ क्वेश्चन हम आपको फंडा दिखाते हैं कि कैसे किसी के रेस्पेक्ट में आपसे मांगेगा। जैसे एक क्वेश्चन है y equal to f x equal to sine inverse two x upon one plus x square. Inverse का कुछ क्वेश्चन करा देते हैं और आपसे क्या मांगा है, find Find dy by dx, find dy by dx, ठीक है। अगर find dy by dx, अच्छा देखो अगर आप इसको बना सकते हो अलग मेथड से, लेकिन मैं अलग मेथड आपको बताने ही वाला नहीं हूं, क्योंकि आप बोर्ड में बेटा स्कोरिंग करने हैं, आप अलग अलग कंफ्यूजिंग मेथड को नहीं। अगर इनवर्स आपको याद होगा तो ये सोचो कि अगर इसको और भी मेथड से बनाएंगे तो लंबा जाएगा, लेकिन इनवर्स में अगर आपको फॉर्मूले याद हो कि बाहर में अगर साइन इनवर्स है बेटा तो अंदर क्या बनाओ कि ये साइन इनवर्स को आसानी से आप याद है ना, sine inverse sine theta, theta होता है इनवर्स से साइन कट जाता है डोमेन में या डिफाइन में, तो वो डिफाइन होने के लिए आप सिंपल सा फंडा रखते हैं कि साइन इनवर्स से अंदर अगर साइन थीटा होगा तो ये कटेगा। तो आपको ये सोचना है कि मैं इसलिए बोला कि ट्रिग्नोमेट्री पे आपकी कमांड होनी चाहिए बनाने के लिए, अप्रोच करने के लिए, तो आपको ये सोचना है कि किसी का फॉर्मूला है क्या। तो अगर ट्रिग्नोमेट्री में आप फॉर्मूला पढ़े बेटा देखो तो कि साइन टू थीटा का क्या फॉर्मूला पढ़ा था टेन में, two tan theta upon one plus tan square theta पढ़ा था, याद है आपको क्या पढ़ा बेटा, साइन टू थीटा किसमें, टेन में, two tan theta upon one plus tan square theta. अगर आप इसको देखोगे ध्यान से, इसको अगर आप देख रहे हो तो देखो नहीं लग रहा है कि अगर एक्स में टेन थीटा पुट करूं तो मेरा काम कुछ हो सकता है, ठीक है। अगर मैं ऐसा, तो हमने क्या एज्यूम किया बेटा, एज्यूम या पुट कर सकते हो एक्स इक्वल टू कितना, टेन थीटा, कितना पुट किया बेटा, टेन थीटा। अगर एक्स टेन थीटा है तो थीटा इक्वल टू कितना होगा, ये भी ध्यान में रखना है, टेन इनवर्स एक्स, ये भी रखना है, सोचना है। तो आप पुट करो y equal to sine inverse, क्या पुट किया बेटा टू, और x के जगह two tan theta upon one plus tan square theta, तो ये कितना हो जाएगा, अभी बताया कि किसकी फॉर्मूला है, sine inverse sine two theta. तो साइन से साइन अगर बेसिक आपने इनवर्स में पढ़ा है तो साइन से कट जाएगा, कितना बचा बेटा टू थीटा। अब थीटा आपको आपने वहां क्या सिखाया, टू थीटा की वैल्यू कितना, टू टेन इनवर्स एक्स, और इसको डिफरेंशिएट करना नहीं आसान है, तो dy by D x आपसे मांगा है, तो dy by D x की हो, क्या होगा, टू टेन इनवर्स एक्स, तो इसको क्या, इसको क्या करोगे, two upon one plus x square, याद है ना टेन इनवर्स का differentiation बताया था, one plus one by one plus x square. देखो तो आसानी नहीं हुआ, अगर इसको आप बेसिक या अलग मेथड से जाओगे क्वेश्चन काफी लंबा हो जाएगा। तो आपको मेरा बताने का मकसद है आपकी थिंकिंग, आपकी ट्रिग्नोमेट्री। तो आज का आपका वर्कलोड या आपका होमवर्क है ऐसा, ट्रिग्नोमेट्री आप अच्छा से पढ़िए, ट्रिग्नोमेट्री को याद कीजिए, इलेवंथ का जो बुक है उसको रखिए, उसको रिवाइज कीजिए, क्योंकि कैलकुलस पढ़ने के लिए आपको ट्रिगो, अलजेब्रा, क्वाड्रेटिक, बेसिक, इस पे आपको कमांड होना चाहिए, अदरवाइज आप फंसोगे बीच कैलकुलेशन में। तो उसके लिए आपको हर प्रैक्टिस, आगे के वीडियो में हम आगे का इन्वर्स और आगे का पैरामीट्रिक फॉर्म क्या होता है उसके रेस्पेक्ट में या लॉगरिथम वाले उसके आगे पार्ट को कंटिन्यू करेंगे, बताएंगे, अप्रोच करेंगे। उसमें आपको अगर कुछ भी डाउट हो क्या करना है, यूट्यूब पे glare30 academy सर्च करने हैं, टॉपिक बाय वीडियो हमने, अ, डाल रखा है अपना Maths का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का। कुछ भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे, सर मेरा डाउट है, या इस पर वीडियो बना दो या इस पर डिस्कस कर दो, जरूर करेंगे आगे के वीडियो में। ओके, बाकी इसको आप देखते रहिए और कुछ भी डाउट हो कमेंट करते रहिए। Okay, thank you.